सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ तीन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल सैमसंग, रेडमी और वीवो की तरफ से, जो भी हाल ही में लॉन्च हुए हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं इन तीनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन तीनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको तीनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा अगर आप एक मोबाइल लेने की सोच रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले सैमसंग की तरफ से आने वाले Galaxy M02S के बारे में। दोस्तों ये मोबाइल आपको मिल जाएगा दस हज़ार में। इसमें आपको दस हज़ार में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको अच्छी मिल जाती है। बाकी इसकी पहली बड़ी खूबी है इसका यूज़ इंटरफेस। अंदर से चलाने में ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन you आई दिया गया है, तो यूज़ इंटरफेस इसकी पहली खूबी है जो कि बहुत बड़ी खूबी है इसके अंदर। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले जो मिलती है वो मिलती है साढ़े छः इंच की लगभग। डिस्प्ले साइज़ दिया गया है सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ का, तो डिस्प्ले साइज़ तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। डिज़ाइन दिया गया है नॉच वाला, एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम मिलते हैं। बाकी दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो इसके अंदर आपको एवरेज ही दी गई है। ब्राइटनेस कलर्स नॉर्मल ही हैं क्योंकि इसके अंदर आपको सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती, सिंपल ही डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले का साइज़ डिज़ाइन तो अच्छा है, लेकिन दोस्तों क्वालिटी नॉर्मल ही है। और दूसरी बड़ी खूबी जो इसके अंदर आपको बहुत अच्छी मिलती है यूज़ इंटरफेस के बाद, वो है इसका डिज़ाइन। रेड कलर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। कुछ इस तरीके से लाइनिंग्स पैटर्न्स दिए गए हैं जो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो डिज़ाइन इसका लुक वाइज भी क्वालिटी के अंदर भी काफ़ी बढ़िया है। स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे क्योंकि हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस भी इसके अंदर आपको एवरेज ही मिलती है। बहुत बड़ी कमी यह है इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया दस हज़ार में। लेफ्ट साइड पर सिम के ट्रे, जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है, ये खूबी इसके अंदर आपको मिल जाती है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, ऊपर से देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया गया है इसके अंदर आपको। अब दोस्तों इसके अंदर आपको तीसरी बड़ी खूबी मिलती है इसकी बैटरी। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। चार्जर दिया गया है साढ़े सात वाट का, अगर फास्ट चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 450। तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो दोस्तों इसके अंदर आपको दिक्कत होगी। ये मोबाइल नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है, हैवी यूज़ में इसमें आपको हैंग होने की दिक्कत देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको कैमरा, डिस्प्ले की क्वालिटी, इसी के साथ प्रोसेसर, ये तीन चीज़ें तो एवरेज ही दी गई हैं और कमी सबसे बड़ी यही है फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। बाकी तीन खूबियां हैं इसके अंदर, अच्छी बैटरी, अच्छा डिज़ाइन और अच्छा यूज़ इंटरफेस। तो अगर आपको इसकी ये तीन खूबियाँ पसंद आई, आपको सैमसंग पे भरोसा है तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ जो कि है वीवो की तरफ से वीवो का Y12S।
ये लॉन्च हो गया दस हज़ार का। इसमें आपको दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज तो इसके अंदर आपको कम दी गई है सैमसंग के M02S से। और दोस्तों यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है। अंदर से चलाने में ये मोबाइल नॉर्मल ही लगता है। ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस आपको सैमसंग के अंदर ही दिया गया है। तो इसका यूज़र इंटरफेस और इसकी रैम और स्टोरेज तो आपको एवरेज ही दी गई है। बाकी इसकी पहली बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी। इसके अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है, लेकिन इसकी डिस्प्ले की जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, वो आपको सैमसंग की डिस्प्ले से ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। डिज़ाइन वैसे ही मिल जाता है नॉच वाला, साइज़ भी वही है लगभग साढ़े छः इंच का। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, डिस्प्ले के कलर्स और ब्राइटनेस, वो इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। तो इसकी पहली खूबी है इसकी डिस्प्ले। दूसरी बड़ी खूबी जो इसके अंदर आपको अच्छी मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज डिज़ाइन इसका भी आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन दिया गया है आपको वीवो के अंदर, जो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी इसके अंदर आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको वीवो के Y12S के अंदर भी रेट के हिसाब से नॉर्मल ही दी गई है। कैमरे को लेकर ये मोबाइल भी एवरेज ही है। इसी के साथ दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो इसमें भी आपको इस तरफ सिम की ट्रे दी गई है। खूबी यह है इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट नहीं दिया गया, जो आपको सैमसंग के अंदर मिल जाता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन। दोस्तों इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, जो सैमसंग में नहीं मिलता, और इसके अंदर आपको साइड में मिलता है। ये जो पावर का बटन है यही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, नॉइस कैंसिलेशन माइक इसके अंदर आपको नहीं दिया गया। अब तीसरी बड़ी खूबी जो इसके अंदर आपको अच्छी मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। बाकी चार्जर नॉर्मल ही दिया गया है दस वाट का। फास्ट चार्जर इसके साथ आपको नहीं मिलता। प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 439, तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी आपको दिक्कत होगी। ये मोबाइल भी नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है, जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करना चाहते हैं, आप एक नॉर्मल यूज़र ही हैं, आपको बहुत ज़्यादा गेमिंग नहीं करनी, तो इनके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी, ना सैमसंग में ना वीवो के अंदर। लेकिन हैवी यूज़ के अंदर दोनों में ही आपको दिक्कत होगी। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं वीवो के Y12S के अंदर दस हज़ार में। चार चीज़ें इसके अंदर आपको एवरेज मिलती हैं। एक तो इसकी रैम और स्टोरेज कम है, दूसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस नॉर्मल दिया गया है, तीसरा इसका कैमरा एवरेज है, और चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर एवरेज दिया गया है। तीन खूबियां हैं इसमें, एक तो इसके डिस्प्ले की क्वालिटी, दूसरा इसका डिज़ाइन और तीसरा इसकी बैटरी। अगर आपको इसकी ये तीन खूबियाँ पसंद आई तो आप Vivo Y12S ले सकते हैं दस हज़ार में। चलिए बढ़ते हैं आखिरी मोबाइल की तरफ, जो कि है रेडमी की तरफ से, रेडमी का 9 Power. दोस्तों इसकी कीमत है ग्यारह हज़ार। इसमें आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। होम स्क्रीन पे ही आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं।
यूज़र इंटरफेस को लेकर इन सारे मोबाइल्स में वैसे सैमसंग का M02S ही सबसे ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको पहली बड़ी खूबी मिलती है इसके डिस्प्ले। इसके अंदर आपको साढ़े छः इंच की I P S full H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले साइज़ तो तीनों में लगभग सेम ही है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच का, लेकिन सिर्फ इसी मोबाइल के अंदर आपको full H D plus display दी गई है, बाकी दोनों मोबाइल्स में नहीं मिलती। तो ये इसकी पहली बड़ी खूबी है। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। बाकी डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, कलर्स हैं, वो सबसे ज़्यादा बेस्ट हैं वीवो के डिस्प्ले के अंदर। इसमें आपको डिज़ाइन सिंपल ही दिया गया है, लुक वाइज डिज़ाइन थोड़ा सिंपल ही है इसका। काफ़ी बड़ी रेडमी की ब्रांडिंग मिल जाती है लेफ्ट साइड पर, लेकिन दोस्तों इसका डिज़ाइन थोड़ा सा सिंपल ही है। ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन आपको सैमसंग के अंदर और वीवो में ही मिलता है। इसके अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं। लेकिन इसकी दूसरी बहुत बड़ी खूबी है इसका कैमरा। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेडमी के 9 Power के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इन तीनों मोबाइल्स के अंदर आपको सबसे ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है रेडमी के 9 Power के अंदर ही। कैमरे को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इसको तो इसमें भी सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। सैमसंग के अंदर इसके अंदर भी आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है, बस वीवो के अंदर नहीं मिलता। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर भी आपको दिया गया है वीवो की तरह साइड में। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, I R blaster मिल जाता है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर दिया गया है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको तीसरी बड़ी खूबी मिलती है इसकी बैटरी। बैटरी इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा अच्छी दी गई है छः हज़ार एम एच की। इसी के साथ साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। सैमसंग के साथ साढ़े सात वाट का चार्जर है, वीवो के साथ दस वाट का, लेकिन इसके साथ आपको साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। तो ये खूबी इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। बैटरी सबसे अच्छी है, सबसे अच्छे चार्जर के साथ। इसके अंदर आपको दोस्तों प्रोसेसर दिया गया है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू। वैसे तो इसके अंदर भी आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही प्रोसेसर दिया गया है, लेकिन फिर भी इन तीनों के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर आपको दिया गया है रेडमी के 9 Power के अंदर ही। प्रोसेसर को लेकर ये मोबाइल सबसे ज़्यादा बढ़िया है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं रेडमी के 9 Power में ग्यारह हज़ार में। दोस्तों दो चीज़ों में ये मोबाइल एवरेज है, एक तो इसका यूज़ इंटरफेस और दूसरा इसका डिज़ाइन। बाकी चार खूबियाँ इसमें बहुत बढ़िया हैं, एक तो इसकी डिस्प्ले, दूसरा इसका कैमरा, तीसरा इसकी बैटरी अच्छे चार्जर के साथ, और चौथा इसका प्रोसेसर। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ आपको इन तीनों में से कौन से लेना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको वीवो पे भरोसा है तो आप वीवो ले सकते हैं। दो खूबियाँ इसमें बहुत बढ़िया दी गई हैं फिर भी, एक तो इसका डिज़ाइन, दूसरा इसके डिस्प्ले। अगर आपको ये दो खूबियाँ चाहिए तो आप वीवो ले सकते हैं दस हज़ार में। और दोस्तों अगर आपको सैमसंग पे भरोसा है तो अच्छा यूज़ इंटरफेस, काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन और कम कीमत में अच्छी रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो अगर आपको ये तीन खूबियाँ चाहिए तो आप सैमसंग ले सकते हैं। बाकी सबसे ज़्यादा खूबियों के साथ सबसे ज़्यादा बेटर है इन तीनों मोबाइल्स में रेडमी का 9 Power ही, क्योंकि इसमें आपको चार खूबियाँ बढ़िया दी गई हैं। बैटरी सबसे अच्छी है चार्जर के साथ बढ़िया, इसी के साथ इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा मिल जाता है, कैमरा बढ़िया दिया गया है और डिस्प्ले अच्छी है। तो दोस्तों देखा जाए तो इन सारे मोबाइल्स में सबसे ज़्यादा खूबियाँ हैं 9 Power के अंदर ही। आप बताइएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके आपको इन तीनों में सबसे ज़्यादा भरोसा किस पे है और आपको तीनों में से कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।